नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे तुला राशि वाले जातकों के लिए 22 अगस्त शनिवार के महाराशिफल के बारे में, इनके व्यापारिक स्थिति, व्यावसायिक स्थिति, धन की स्थिति और स्वास्थ्य के बारे में महत्वपूर्ण जानकारियों को आपके साथ साझा करने वाले हैं तथा आपको बताएंगे कि गणेश चतुर्दशी के मौके पर कौन से क्षेत्रों में कार्य करने से आपको ज़्यादा सफलता, आपके मान सम्मान, यशकीर्ति में बढ़ोतरी हो सकेंगी। आप अपने किस प्रकार से कार्य क्षेत्र में अनुकूल परिणामों की प्राप्ति कर सकते हैं और किस प्रकार से सुख समृद्धि के स्तर में बढ़ोतरी कर सकते हैं। आपके जीवन में पैसों से जुड़ी आर्थिक तकलीफों से किस प्रकार छुटकारा पाया जा सकता है और किस प्रकार से आपके जीवन में खुशियां दस्तक दे सकती हैं। आपने जो कर्ज उधार या लोन ले रखे हैं उनको भी किस प्रकार से चुका सकते हैं और किस प्रकार से आप अपने धन दौलत की स्थिति में भी वृद्धि कर सकते हैं। आपको बताएंगे सारी जानकारी विस्तार से, वीडियो को आखिरी तक देखिएगा। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। तो मित्रों, तुला राशि वाले जातकों को बताना चाहेंगे कि आपके लिए आज का दिन धन की वृद्धि और व्यावसायिक स्थितियों में काफ़ी अच्छा उत्थान संभव हो सकता है। आप सभी प्रकार के भौतिक सुखों का आनंद ले सकते हैं, नए अधिग्रहण हो सकते हैं। आपके रिश्तेदारों के साथ आपका रिश्ता भी तनावयुक्त तो हो सकता है और आपके परिवार के सदस्यों में बहस में आप पड़ सकते हैं। ऐसे में बहसबाजी से बचे रहने की अवश्य कोशिश करें। बच्चों की प्रगति आपको खुशी दे सकती हैं। अपने विरोधियों पर विजय से आपकी संतुष्टि होंगी। धन का अनियमित प्रभाव हो सकता है, इनसे आपको तनाव हो सकते हैं। ऐसे समय में बेहतर होगा आप अपने जीवन में संचारी बने रहने की अवश्य कोशिश करें। वित्तीय रूप से आपका दिन काफी शुभ रहेगा और कुछ महत्वपूर्ण लाभ प्राप्ति के योग बन रहे हैं। उद्योगी और व्यवसायी भी एक नए संघ या साझेदारी में प्रवेश कर सकते हैं। कोर्ट कचहरी के मामलों में आपको सफलता मिलती रहेंगी तथा आपके जीवन में आपको सफलता भी अवश्य हासिल होंगी। पेशेवर रूप से आपकी लोकप्रियता और प्रशंसा भी हासिल कर सकते हैं। आप अपने दृष्टिकोण से वित्तीय लाभ अर्जित करने के नवीन स्रोत ढूंढ पाएंगे। व्यक्तिगत संबंधों में खुशी और आनंद की प्राप्ति होंगी। आपका सामाजिक जीवन भी परमार्जित होंगे और आप काफ़ी ज़्यादा व्यस्त रह सकते हैं। अपने कामकाज को करने में आप काफ़ी ज़्यादा लीन हो सकते हैं। आपके जीवन में भी आपको खुशियाँ अवश्य प्राप्त होंगी। आपके सोचे गए अधिकतर कार्य भी आपके जीवन में लाभकारी योजनाओं को बनाने के लिए आपका सहयोग कर सकता है। तथा मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि आपके बुजुर्ग और बच्चे के बच्चे का स्वास्थ्य थोड़ा सा आपको स्थितियों में प्रतिकूलता दर्शा सकता है। ऐसे में आप धैर्य रखें तथा आज के दिन आप किसी दौड़ भाग में जा सकते हैं। आपके व्यावसायिक स्थितियां भी आपके अनुकूल होंगी। जीवन में लाभ कमाने के मौके भी अवश्य प्राप्त होंगे। आपके सोचने, समझने और आपकी इच्छा शक्ति में बढ़ोतरी करने के विशेष मौके भी प्राप्त होंगे। देरी और बाधाएं भी कई प्रकार की चिंता का कारण बना सकती हैं। धैर्य रखें क्योंकि यह समय इतना भी बुरा नहीं है जितना कि यह आपको इस समय दिखाई दे रहा है। आप खुद को व्यवस्थित रख सकते हैं और साहस के साथ चीज़ों का सामना कर सकते हैं। आप नए संपर्क भी स्थापित कर पाएंगे। दोस्त भी आपका हर क्षेत्र में, हर कार्य में सहयोग कर सकते हैं और आपका पारिवारिक जीवन भी उत्साहपूर्ण रहेंगे। यात्राएं व्यावसायिक और आर्थिक संदर्भ में फायदेमंद हो सकती हैं। आप किसी यात्रा को व्यापार के क्षेत्र में कर सकते हैं। कुछ के जीवन में प्रेम का प्रवेश हो सकता है। कुछ लोगों को अपने प्रेम प्रसंगों को भी पाने के मौके प्राप्त होंगे। जीवन साथी के साथ आपके तनाव दूर हो सकते हैं तथा आज भाग्य आपके पक्ष में रहेगा। आप जटिल समस्याओं का समाधान कर पाएंगे। ऐसे मजबूत संकेत हैं कि आप किसी नए उद्योग में प्रवेश कर सकते हैं, नए कामकाजों की शुरुआत कर सकते हैं। विदेशी कनेक्शन से बहुत सारे लाभ भी आपको प्राप्त होंगे। आप किसी नए व्यवसाय से जुड़ाव या साझेदारी भी कर सकते हैं। आय बहुत अच्छी रहेंगी। आप अपने घर का नवीकरण कर सकते हैं। आप नया वाहन खरीद सकते हैं। आप अपने प्रतिद्वंद्वियों और प्रतियोगिताओं को पीछा छोड़ते हुए आगे बढ़ सकते हैं। पारिवारिक जीवन भी आपका सामान्य से बेहतर दिशा में गति कर सकता है। आप दोस्तों और परिवारों के साथ किसी मनोरंजक स्थल पर भी घूमने जा सकते हैं। आज आपको कुछ चुनौतियों का सामना भी करना पड़ सकता है। आपकी चुनौतियां दूर होंगी, लेकिन अंततः चीज़ें आपके पक्ष में होती हुई दिखाई दे रही हैं। आपका दिन प्रतिदिन की गतिविधियों पर भी ध्यान को केंद्रित करके रखने की अवश्य कोशिश करें। सकारात्मक बातचीत स्थापित करने के लिए कदम आप अवश्य उठाने का प्रयास करें। निवेश करने के लिए आवेगी निर्णय न लें। यदि पैतृक संपत्ति के संबंध में कोई लंबित मामला है तो उसे सौहार्दपूर्ण ढंग से हल करने का प्रयास आप अवश्य करें। आप जीवन में लाभकारी परियोजनाओं को शामिल कर सकते हैं। आप अपनी सेहत का ध्यान रखें और दिन के उत्तरार्ध में कार्य से संबंधित यात्राओं पर भी आपको जाना पड़ सकता है और आपको कुछ नए अवसरों की भी प्राप्ति होंगी। दोस्तों और परिवार आपका पूरा सहयोग दे सकते हैं। मित्रों, आपको आज के दिन कुछ उतार चढ़ाव का सामना भी करना पड़ सकता है। तुला राशि वाले जातकों को बताना चाहेंगे कि आप बहुत कुछ हासिल करना चाहेंगे, लेकिन अगर आपने जल्दबाजी में निर्णय तो आपको नुकसान भी उठाना पड़ सकता है। ऐसे में जल्दबाजी में किसी कार्य को न करें। मित्रों, आपको चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है, किंतु आत्मविश्वास और कौशल के बल पर आप विजयी बने रहेंगे। आपका अपने प्रतिद्वंद्वी पर भी नजर रखना उचित हो सकता है। आपके कंपटीटर भी आपको पिछाड़ने की कोशिश कर सकते हैं। इस समय आप जितना ज़्यादा हो सके धैर्य को बनाए रखने की अवश्य कोशिश करें। यात्राएं हो सकती हैं जो मनोरंजक होंगी। यात्राएं भी आनंद भी प्रदान कर सकती हैं। आप अपने खर्चों को भी नियंत्रण में रख सकते हैं। आप थोड़े भावुक हो सकते हैं। आप अपने दोस्तों के समर्थन का आसानी से आनंद ले सकते हैं। परिवार एवं संतान खुशियां की प्राप्ति होंगे। आप उनके साथ किसी मनोरंजक स्थल पर भी घूमने जा सकते हैं। आपके सामाजिक दायरे में वृद्धि अवश्य होंगे। आप किसी से भी दिल दुखाने वाली बातें ना करें। आज के दिन जितना ज़्यादा हो सके आपको जीवन में लाभ कमाने के मौके प्राप्त होंगे। अचानक से पैसों की बरसात हो सकती है। आमदनी के नए साधन भी बनेंगे। आपको कई वित्तीय फायदे भी आसानी से हो सकते हैं। मित्रों, आमदनी के नए साधन और आपको कोई नई डील मिल सकती हैं। आपको दूसरे भी आप पर प्रभाव डालने की कोशिश कर सकते हैं। प्रेम संबंधों में तनातनी माहौल न बनाएं। जितना ज़्यादा हो सके आपको मिले जुले और अच्छे और सकारात्मक परिणामों की प्राप्ति अवश्य होंगी। आपके सोचने, समझने और कार्य करने की क्षमताओं को भी सहारा और परेखा जा सकता है। मित्रों, इस समय किसी भी नए कार्य की शुरुआत करना आपके लिए शुभ होगा। आप किसी नए पद्धति के जरिए अपने कारोबार की शुरुआत कर सकते हैं, जिनमें आपको उम्मीद से ज़्यादा लाभ की प्राप्ति होंगी। आपके सोचे गए अधिकतम कार्य भी अवश्य ही पूरे होंगे। आपका दिन बेहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। जय मां विंध्यवासिनी। नमस्कार दोस्तों, बहुत।